नमस्कार। आज जो कैबिनेट की मीटिंग हुई है सुबह, उसके बारे में ब्रीफिंग के लिए हमारे साथ हैं Shri Thawar Chand Gehlot ji, Minister of Social Justice and Empowerment, Shri Prakash Javadekar ji, Minister of Information and Broadcasting, Mister R Subrahmanyam ji, Secretary Social Justice and Empowerment. मैं अनुरोध करूंगा मंत्री जी से कि कैबिनेट के बारे में ब्रीफिंग शुरू करें।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में आज हुई बैठक में कैबिनेट ने महत्वपूर्ण फैसले किए। इसमें सबसे अहम फैसला शेड्यूल कास्ट छात्रों के लिए एक करोड़ से अधिक छात्रों के लिए लगभग साठ हजार करोड़ की स्कॉलरशिप योजना, यानी अभी भी स्कॉलरशिप चल रही है पोस्ट मैट्रिक, लेकिन उसमें बहुत अच्छे सुधार किए हैं जिससे डीबीटी से पैसा उनके खाते में जाएगा और रकम भी, केंद्र का अंशदान भी बढ़ रहा है। तो इसके बारे में थावरचंद जी हमारे राज्यसभा के नेता भी है और वरिष्ठ नेता है, तो वो आपको बताएंगे। अन्य तीन चार निर्णय जो हुए हैं उसका मैं बताऊंगा। दिल्ली के अनऑथराइज कॉलोनी का इशू आपको मालूम है। जेजे क्लस्टर, देहातों में कृषि भूमि पर हुआ भवन निर्माण, ये सब अनऑथराइज समझ के उसके खिलाफ कोर्ट में केस जाने पर कोर्ट बार-बार आदेश देता था। उससे संरक्षण देने के लिए 2011 में कानून बना था, National Capital Territory of Delhi law. ये 2014 में समाप्त हुआ। हमने 2014 में उसको तीन साल के लिए आगे बढ़ाया, यानी ज़्यादा मुदत दी तीन साल। फिर उसके बाद फिर से एक बार 2020 तक दी। अब चूंकि वर्ष शीतकालीन सत्र नहीं हो रहा है तो उसके लिए और तीन साल देने का अध्यादेश को आज मंजूरी दी है। अब वो राष्ट्रपति जी के मंजूरी के बाद लागू होगा। इन बस्तियों में रहने वाले लाखों लोगों को इससे कानूनन संरक्षण जारी रहेगा।
आपको पता है पिछले साल 1700 अनऑथराइज कॉलोनी में रहने वाले लगभग 40 लाख लोगों को मालिकाना हक देने का ऐतिहासिक फैसला सरकार ने किया था और उसलिए NCT property rights of residents of unauthorised colonies 2019 ये कानून पास किया था। अब दिल्ली का पूरा विकास ढंग से हो, दिल्ली का एक अच्छा नियोजन हो, अच्छी विकास योजना बने, ये काम चल रहा है। मास्टर प्लान के आगे के मास्टर प्लान को भी काम चल रहा है। तो ये काम करने के लिए जो समय चाहिए उसके लिए आज सरकार ने ये तय किया कि ये कानून को जो unauthorised national capital territory of Delhi law जो है उसको तीन साल और अवधि देंगे, ये हम आज पास किया। इससे दिल्ली के विकास में भी मदद होगी और इससे दिल्ली में रहने वाले ऐसे सभी लोगों को, लाखों लोगों को सुविधा मिलेगी, संरक्षण मिलेगा। एक अन्य निर्णय में films division, children film society, national film archives, director of film festival, इन चारों संस्थाओं का एनएफडीसी में विलय करने का निर्णय हुआ है। जैसे आपको पता है, फिल्म्स डिवीजन और चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी चित्रपटों का निर्माण करते हैं, फिल्म चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी चित्रपट करती है, फिल्म्स डिवीजन शॉर्ट फिल्म्स तैयार करती है, ये प्रोडक्शन में काम करते हैं। दो संस्थाएं ऐसी थी, एनएफडीसी और डायरेक्टर ऑफ फिल्म फेस्टिवल, प्रोत्साहन इस क्षेत्र को मिले, प्रमोशन मिले, इसके लिए काम करते हैं। लेकिन एक मजे की बात थी कि एक ही फिल्म फेस्टिवल में film festival director of film festival आयोजित करता है और एनएफडीसी उसमें बाजार लगाता है, फिल्म बाजार है वो एनएफडीसी ऑर्गेनाइज करता है। तो ऐसा बहुत इन सभी संस्थाओं में डुप्लीकेशन भी था और नेशनल फिल्म आर्काइव जो है वो प्रिजर्वेशन करता है, संरक्षण करता है। अब ये चार संस्थाओं का एनएफडीसी में विलय होगा, पांच संस्थाओं का मिलकर एक ही एनएफडीसी बनेगी।
लेकिन सभी जो काम चल रहे हैं, यानी जो फिल्म्स डिवीजन काम कर रही है, जो चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी काम कर रही है, जो डायरेक्टर फिल्म फेस्टिवल काम कर रहा है, जो एनएफआई काम कर रहा है, वो सारे काम चल चलते रहेंगे, वो नहीं बंद होंगे। संस्था जो अलग अलग थी उसके जगह एक संस्था होगी। आधुनिक तकनीक इस फील्ड में बहुत आ गया, तो आधुनिक तकनीक का उपयोग करके अच्छी फिल्में अधिक लोगों तक पहुंचे नहीं, ये इसका एक उद्देश्य है। अच्छे कार्यक्रम, अच्छी फिल्में आधुनिक तकनीक से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, क्योंकि सोशल मीडिया के विस्तार के बाद तो सारा आयाम ही बदल गया है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण बात है। एक क्रिएटिव टैलेंट हर संस्था में कुछ है, होती है, उसका इकट्ठा आना ये एक मेल होगा और एक बहुत अच्छी ताकत तैयार होगी। सरकार की जो धारणा है मोदी जी की कि maximum governance and minimum government, इसी नीति के तहत ये बताया जाएगा। इससे कार्यक्षमता बढ़ेगी और डुप्लीकेशन नहीं होगा। तो मुझे पूरा विश्वास है कि फिल्म दुनिया से जुड़े सभी लोग इस निर्णय का बहुत देरी से प्रतीक्षा कर रहे थे, बहुत स्वागत करेंगे जोर से, क्योंकि ये चारों संस्था अपना कार्यक्षमता बहुत खो चुके थे या बहुत ज़्यादा उसका काम नहीं हो रहा था। अब सब मिलके एक एंटिटी होने के बाद सब काम अच्छी तरह से और बड़े पैमाने पर चलेंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। एक अन्य निर्णय में आपको मालूम है देश में अभी लगभग 18 करोड़ टीवी है, उसमें 6 करोड़ से अधिक घरों में डीटीएच की सर्विस मिलती है। तो डीटीएच जो सेवा देते हैं तो वैसे ही क्षेत्रों के लिए बजट में और वाणिज्य मंत्रालय ने 100% एफडीआई की बात निर्णय पहले ही किया था, लेकिन हमारे आईएनबी की गाइडलाइंस के कारण इस क्षेत्र को 100% एफडीआई का लाभ नहीं मिल रहा था। अब आज के निर्णय से ये गाइडलाइन में बदलाव करके कॉमर्स मिनिस्ट्री जैसी ही गाइडलाइन अब यहाँ रहेगी, जो पहले बजट अनाउंसमेंट थे उसकी पूर्ति है, और इस क्षेत्र को भी 100% एफडीआई में के लाया है।
अभी तक हमारे गाइडलाइन के कारण ये 49 परसेंट तक ही सीमित था, अब 100 फीसदी होगा। इसके लिए ट्राई से विचार विमर्श हुआ और एक विसंगति जो थी वो दूर की है। उन्हें लाइसेंस भी अब 20 साल तक का मिलेगा और रिन्यूअल हर 10 साल होगा। लाइसेंस फी भी टेलीकॉम सेक्टर जैसी हो रही है, तो एक बहुत बड़ा सेवा क्षेत्र को भी एक न्याय देकर लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड करने की आज निर्णय किया है। आज के कैबिनेट में दो समझौते भी हुए। दो समझौतों में अफगानिस्तान और फिलीपींस के साथ नागरिक उड्डयन मंत्रालय के निर्णय जो हुआ, हमारे उन दोनों देशों के साथ 70 साल पुराने बायलैटरल्स थे, लेकिन 70 साल पुराने बायलैटरल्स को नए टेम्पलेट में डालकर उसको पुनरुज्जीवित किया है और ज़्यादा घनिष्ठ सहयोग हमारे देशों का फिलीपींस और अफगानिस्तान के साथ रहेगा। ये आज के निर्णय है। मैं दरख्वास्त करूंगा गहलोत जी को कि वो पहले बताएं, उनके सचिव भी आए हैं जो बहुत शॉर्ट प्रेजेंटेशन देंगे, क्योंकि शेड्यूल कास्ट छात्रों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहल सरकार की है, इसकी जानकारी देंगे।
दसवीं पास करने के बाद उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए छात्रवृत्ति देने की योजना है और ये योजना देश की आज़ादी के पहले से लागू है। उनसाठ साठ में शेयर पैटर्न प्रारंभ हुआ, कुछ राज्य मिलाएगा, कुछ केंद्र मिलाएगा। उसके बाद सितहत्तर अठहत्तर में एक फार्मूला तय हुआ और उस फार्मूले के अंतर्गत पंचवर्षीय योजना के अंत में जितना लाभ छात्रवृत्ति के रूप में छात्रों को किसी राज्य में दिया गया है वो कमिटेड लाइबिलिटी मानी जाती थी।
उसके बाद इसमें परिवर्तन हुआ और पंचवर्षीय योजना में पाँच साल में किसी एक साल में सबसे ज़्यादा जो खर्चा हुआ है उसको कमिटेड लाइबिलिटी माना जाता था। इस पद्धति के हिसाब से सारे देश में अभी तक छात्रवृत्ति दी जा रही थी, परंतु इसके कारण परिस्थितियाँ ऐसी निर्मित हुई कि कई राज्यों को नहीं के बराबर पैसा मिलता था, छात्रवृत्ति देने में कठिनाई महसूस करते थे। सरकार ने गंभीरता से विचार करके इसमें एक ऐतिहासिक और अब जो शेयर पैटर्न रहेगा वो 60 परसेंट केंद्र देगा और 40 परसेंट राज्य मिलाएगा। इसका परिणाम ये होगा कि अभी तक हम 1100 करोड़ रुपए सालाना एवरेज दो तीन साल का निकाला है, देते थे, और आप देंगे सीधा सीधा पाँच गुना बढ़ा करके। और ये पाँच गुना बढ़ा करके देंगे तो इसका मतलब ये है कि हम इसी साल से पाँच हज़ार करोड़ की धनराशि से अधिक की धनराशि छात्रवृत्ति के रूप में राज्यों को देंगे। और ये छात्रवृत्ति देने का प्रावधान जो किया है वो साठ चालीस का तीन साल का एवरेज निकालेंगे और उसमें जो धनराशि आएगी उसका साठ परसेंट केंद्र देगा और चालीस परसेंट राज्य लगाएगा। ये पाँच साल के लिए लागू रहेगा और हर साल पाँच प्रतिशत धनराशि की बढ़ोतरी की जाएगी और वो बढ़ोतरी के मान से पाँचवें साल में जाकर के करीब हम छः हज़ार करोड़ रुपए एक साल के देना प्रारंभ करेंगे। आज लगभग पचपन सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की राशि देने के स्थिति में हैं और इसी साल से दे रहे हैं। बीस इक्कीस वर्ष अर्थात ये मार्च आएगा, इसके पहले पहले हम ये पाँच साढ़े पाँच हज़ार करोड़ की धनराशि राज्यों को उपलब्ध करा देंगे। पाँच साल का एवरेज हमने निकाला है, उनसाठ हज़ार करोड़ की राशि इस पर खर्च होगी। उसमें से केंद्र का हिस्सा पैंतीस हज़ार पाँच सौ चौंतीस करोड़ होगा। ये डीबीटी पद्धति से छात्रों के सीधे अकाउंट में जाएगी। राज्य सरकार से हम छात्रों की सूची मंगाएंगे, उनकी सूची और अकाउंट नंबर आने के बाद हम राज्यों से कहेंगे कि वो 40 परसेंट धनराशि उनके अकाउंट में डाले और जैसे ही वो धनराशि डालेंगे केंद्र सरकार तुरंत उसमें इस प्रकार की जो राशि बनती है केंद्र से वो उनके अकाउंट में डालेंगे। इस प्रकार से इस पद्धति से छात्रवृत्ति देने के कारण लीकेजेस कम होंगे, अनियमितताएं कम होगी और इसके कारण से सीधा सीधा छात्रों को लाभ मिलेगा। अभी तक जो छात्रों का एनरोलमेंट है वो तेरह चौदह के आंकड़ों के हिसाब से सत्रह दशमलव एक प्रतिशत था और अठारह उन्नीस के दौरान तेईस परसेंट हो गया है। अब ये तेईस परसेंट सत्ताईस परसेंट तक बढ़ाने की हमारी कार्य योजना है। एससी के शैक्षिक सशक्तिकरण के लिए ये सबसे बड़ी योजना है और इस योजना के माध्यम से हम कक्षा 11 से लेकर के उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले 60 लाख छात्रों को जो छात्रवृत्ति दे रहे हैं वो इसमें निरंतर बढ़ोतरी होती रहेगी और पाँच साल बाद जाकर के लगभग ये संख्या चार करोड़ होने की संभावना है। और इसमें हम सबसे गरीब घरों के छात्रों को नामांकित करने का प्रयास करेंगे। इन घरों में दसवीं पास करने के बाद जो स्कूल छोड़ देते हैं लोग, बच्चे, उनको स्कूल में लाने की कोशिश करेंगे। अगले पाँच वर्षों में लगभग एक करोड़ छत्तीस लाख ऐसे गरीबतम बच्चों को हम शिक्षा देने की कोशिश करेंगे और उनको स्कूलों, कॉलेजों में प्रवेश दिलाने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है कि ये एक करोड़ छत्तीस लाख छात्र इसका लाभ ले पाएंगे। छात्रवृत्ति के लिए जो प्रक्रिया है उसको सरल बनाया जा रहा है और इसमें कहीं कोई चूक होने की गुंजाइश नहीं रहेगी। साठ प्रतिशत की केंद्रीय हिस्सेदारी का भुगतान सीधे छात्रों के खातरों खा, खातों में किया जाएगा। समय पर भुगतान हो इसकी चिंता की जाएगी, सही भुगतान हो इसकी चिंता की जाएगी। इस छात्रवृत्ति योजना के तहत अगले पाँच वर्षों के दौरान जैसा मैंने बताया लगभग उनसाठ हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। विषय खत्म।
प्रेजेंटेशन पांच ही स्लाइड्स है।
Today's uh, cabinet decision brings transformatory changes in a very significant scheme which has been classified as a core of core schemes by Niti Aayog. It is a core of core scheme. Next slide, please. It is a core of core scheme because it is almost the mainstay for the poorest SC students studying in the higher education system. Out of the 90 lakh students who are currently in the higher education system, about 60 lakhs, that is two thirds of the students are dependent on this scholarship.
This scholarship has got history uh, uh, since 1944 and it has succeeded enormously in improving the gross enrollment ratio in the higher education up to 23% from 6%. This scholarship covers all the, all the costs, including the, the monthly maintenance allowance and the tuition fee. Next, please. So the cabinet's decision was to making this not only effective but also efficient. Primarily, five points are, are there in the cabinet decision. Firstly, it should cover the poorest households. The focus is to go to the poorest households who could not join the higher educational institutions and then somehow get them back into the higher education stream. Second thing is that it ordered a simplification of process, how we can reduce the delays, make it, uh, make it very simple for the students to access the financial assistance. Third aspect is how we can increase the enrollment further. And then fourth aspect is higher central government investments. Our, uh, our honorable minister has already pointed this out. And then finally, it also provided for a very robust monitoring system so that there are no frauds or any leakages in the system. Next, please. I'll briefly go over the coverage issue. Uh, as you know that the two-thirds of the uh, scheduled caste students who are having annual income, household annual income of less than 2.5 lakhs are already in this scheme. But the cabinet said that you must really look for those students who are the poorest, who could not come to the higher education system because of financial difficulties, and then run a campaign, एक अभियान चलाना चाहिए, तो ताकि all of them can come into the higher education system. So this is one major uh, improvement that the cabinet has decided. We estimate that with, the, with this decision, about 1.36 crores of people who otherwise would have dropped out of the system would be brought back into the higher education system, either through colleges or through the skill development institutions. On the whole, our minister has mentioned that about 4 crore students in the next, uh, in the next five years, this year included, benefited by this scheme. Next, please. Simplification is a very important underlying feature of the reform that the cabinet has approved.
The 60% of the central government share will now go directly into the accounts of the students. Earlier, it used to go through a uh, you know, a very long uh, process of sending it to the state, state sending it to district, district to the, uh, to the institution. So now the process is completely simplified, and from the account uh, to the account directly from, uh, from the RBI account of the Government of India, the amount will reach the student. And it will reach on specific time schedules. There will be no delay. This is, this is again a fundamental feature that uh, if, if a date is fixed on that date, by that date, everybody must get their fellowship, whoever is eligible. Then, next please. So the investments have been substantially increased. Um, our minister has mentioned that this is almost a five-fold increase in the government's commitment for this crucial program. So the total investment will be in the order of 59,048 crores, of which the central government share will be 35,534 crores in the, for the, up to, uh, uh, up to in the next six years, up to 25-26. So therefore, the point that we should note is that the share of the government of India has substantially increased. And therefore, we will be in a position to look at the scheme uh, uh, for more systematization, for simplification and greater transparency. Next, please. The impact will be very clear. Uh, we, we, assume, we assume that a lot of poorest households will, will, get, uh, uh, will get this benefit and they'll come into the higher education system. And as a result, we, we expect that the gap between the national average and the average uh, uh, gross enrollment ratio in SCs will be narrowed down. And then in the next five years, they'll catch up with the national, uh, national average, and that's going to be a big milestone in the history of this country. And uh, we, we hope that this scheme will, uh, will achieve this aim. The quality of the education is one very important uh, element. The cabinet has ordered that only institutions which are, which are maintaining educational standards shall be in this scheme. And all the institutions who are, who are, uh, who are admitting scheduled caste students, they should be encouraged to come under the accreditation uh, by NAAC or, N, uh, or NBA before 2024-25. So they have given four years time for them to get accredited. So this is, this is a very clear direction that the cabinet has given that we will only encourage educational excellence and educational quality.
There is also a huge, uh, uh, accountability, uh, matter that has been brought in. So the social audits have been, have been mandated for all this, uh, for all the scholarship schemes. That means there will be community audit of whether these funds have reached, whether they have reached well, whether the students have used it, are there any leakages, are there any problems? So all these things will come through a social audit process, and this will help in improving this, uh, scheme substantially. So therefore, there is a lot more than a huge increase in the financial burden, uh, financial, uh, financial investment from the side of the central government. There's going to be, uh, there's going to be marked transformatory change in the way that the scheme is implemented for the benefit of this poorest segment of the society. Thank you.
Questions
Prakash ji आपसे जो एनएफडीसी का
बताइए।
I think just please use mic.
जो बताया कि चार संस्थाएं उसमें मर्ज कर रही हैं, तो ये नाम चारों संस्थाओं का नाम नॉमेनक्लेचर भी बदल जाएगा और फिर वो एनएफडीसी कहलाएगा।
नहीं नहीं, एनएफडीसी ही कहलाया जाएगा।
वो चारों के काम बन हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स अपने बन जाए।
हाँ हाँ, वो तो हाँ,
जैसे बच्चों के लिए फिल्म बनती थी, चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी, वो बनेगी, बच्चों की बनाएँगी।
वो बनती रहेगी।
एनएफडीसी जैसे फाइनेंस करता है वो करता रहेगा।
हाँ, एक जगह आने से, जैसे मैंने कहा कि गवर्नेंस ज़्यादा बढ़ेगा अच्छा, और गवर्नमेंट जो है बहुत, हर संस्था एक बार अलग होती है तो उसकी अलग-अलग एस्टेब्लिशमेंट बहुत होती है, तो उसके जगह एक जगह आएँगे, क्रिएटिव टीम्स का पूल हो जाएगा और अच्छी निर्माण, निर्माण होगा, ये उसकी कल्पना है।
26,
दैनिक भास्कर से मुकेश कौशिक हूँ मैं, 26 नंबर दिस साइड।
हम्म,
मेरा सवाल भी इसी विषय पर है कि जब अलग-अलग आपने कहा कि ये चारों संस्थाएँ अलग-अलग अपने काम जो कर रही थी वो करती रहेंगी, तो जो इनके चार डायरेक्टर्स हैं अलग-अलग, क्या उनका एक ही लीडर होगा या इनका, या इनका रूप बदलेगा?
एक, एक लीडर होगा। देखो, ये समझना चाहिए, फिल्म्स डिवीजन हम जब देखते थे सालों से, हर सप्ताह सभी थिएटर में फिल्म दिखता था, वो धीरे-धीरे कम होता गया। चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी पहले बहुत फिल्में निर्माण करती थी, धीरे-धीरे कम होता गया। तो इसलिए इसके सुधार के लिए और इसको पुनरुज्जीवित एक तरह से करने के लिए ये कदम उठाया गया है, ताकि काम भी सभी हो लेकिन कार्यक्षमता से हो और ज़्यादा उत्पादक हो।
And while doing this integration, FTII you have kept away from this integration process.
नहीं, FTII इसका संबंध नहीं, वो शिक्षा संस्थान है, वो उसका हिस्सा नहीं है।
37,
फिल्म सेंटर
अभी स्टूडेंट वेलफेयर और स्कॉलरशिप की आप लोगों ने बात की। ममता जी ने ऐलान किया है कि चुनाव से पहले मदरसे के बच्चों को और स्कूली बच्चों के खाते में सीधे दस हजार रुपये ट्रांसफर करेगी।
नहीं, ऐसा है, अभी आपको पता है यहाँ का नियम, आज कैबिनेट का ब्रीफिंग होता है, तो आज अभी केवल कैबिनेट में जो निर्णय हुए उसका बालिंग होते, बाद में मैं आपको कभी भी मिलता ही हूँ, तो आइए जरूर, सारी कमेंट्स दूंगा।
Please. Any more question? Thank you very much, sir. Thank you, friends.
हाँ, क्या हो रहा है? हाँ, सवाल की जरूरत नहीं, ब्रीफिंग अच्छा करते हैं तो क्या है जरूरत।